हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें UP TGT PGT exam date के बारे में, यानी कि UP TGT PGT की परीक्षा की तारीख के बारे में, कब तक आपकी परीक्षा हो रही है। साथ ही साथ अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, यानी कि यूपी सुपर टीईटी के एग्जाम को लेकर, और एक सवाल B.ED को लेकर भी, क्योंकि B.ED करने वाले अभ्यर्थियों के लेकर भी इस समय पे बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन और बहुत सारे जो डाउट हैं वो बने हुए हैं। सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी डिटेल में। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। दोस्तों, मैं आपको एक बात पूरे तरीके से क्लियर कर दूं कि अगर मैं अपने चैनल के माध्यम से कोई पढ़ाई करवाता हूं तो वो पूरे तरीके से फ्री में होती है, यानी कि मैं कोई कोर्स बनाकर कभी आज तक मैंने नहीं बेचा है। पाँच साल से मैं आप सभी से जुड़ा हुआ हूं, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि अभी तक मैंने कोई कोर्स बनाकर नहीं बेचा। इसका मतलब ये है कि अगर देंगे तो फ्री में या फिर नहीं देंगे, लेकिन कोर्स बनाकर नहीं बेचेंगे, सत्य यही है। इससे ये कहना चाहता हूं मैं आप सभी से कि मैं आपको जो भी जानकारी दूंगा वो किसी कोर्स के लालच में आकर नहीं दूंगा किसी भर्ती के बारे में, क्योंकि मुझे पता है मुझसे जो अभ्यर्थी जुड़े हुए हैं वो अपनी प्रिपरेशन मेरी दी गई जानकारी के अनुसार ही आगे बढ़ाएंगे, अपनी तैयारी उसी तरीके से करेंगे जिससे कि उनको आने वाले समय के अंदर भर्ती में सफलता मिले। पिछले कई दिनों से UP TGT PGT को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी पूछें कि सर परीक्षा कब तक होगी, आपने पिछले एक महीने से कोई जानकारी नहीं दी है। और जानकारी न देने की सबसे बड़ी वजह थी कि टीजीटी पीजीटी को लेकर कोई भी नई जानकारी न आना। अब थोड़ी सी नई जानकारी मिली है तो मैं आपको बता देता हूँ। असल में टीजीटी पीजीटी की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए थोड़ी काम की बात यह है कि अगर आपने टीजीटी और पीजीटी में आवेदन कर दिया था, ठीक है, और उसके लिए आप लगातार प्रिपरेशन कर रहे थे, अगर आपके पास कोई दूसरी भर्ती भी प्रिपरेशन करने के लिए है तो आप दोनों भर्तियों को समय दीजिए, क्योंकि जो टीजीटी पीजीटी की परीक्षा करवानी है वो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग से होनी है। अब सवाल यह है कि परीक्षा टीजीटी पीजीटी की कब तक देखने के लिए मिलेगी और कब तक ये परीक्षा हो जाएगी। तो इसको लेकर जब मैंने कई अधिकारियों से जानने का प्रयास किया, सबसे पहले अगर बात की जाए उप सचिव नवल किशोर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बनने वाले सदस्य से, उन्होंने कहा कि जो टीजीटी पीजीटी की परीक्षा को लेकर वर्तमान में कंडीशन दिखाई दे रही है उसके मुताबिक अब ये परीक्षा इस साल तो किसी कीमत पे होगी नहीं, यानी कि दिसंबर तक इस परीक्षा के होने की संभावना बिल्कुल ना है, ठीक है। दूसरा, जब उन्होंने ये बताया कि परीक्षा को लेकर कोई संभावित तारीख तो नहीं बताई जाती, लेकिन यहाँ पे आयोग में कितना समय लगेगा उसको लेकर उनको अपडेट मिली है। असल में उनको बताया गया है कि जो नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर सदस्यों की नियुक्ति होनी है वो अगले महीने तक कंप्लीट कर दी जाएगी, यानी कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर होने वाले सदस्यों की नियुक्ति दिसंबर तक कंप्लीट होगी। हो सकता है दिसंबर मिड में हो जाए या फिर उससे आगे चली जाए, लेकिन दिसंबर तक नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर सदस्यों की जो नियुक्ति का प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा और समाप्त भी हो सकता है।
उसके बाद ही लगभग एक या दो महीने में इसकी परीक्षाओं को लेकर तैयारियां शुरू होंगी। यानी कि UP TGT PGT की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी इस बात को समझ लें कि ये परीक्षा अब दिसंबर में तो नहीं होगी, जनवरी में होने की संभावना बहुत कम है। अगर होती है तो फरवरी में आपको देखने के लिए मिल सकती है, उससे पहले अब ये परीक्षा नहीं होने वाली, क्योंकि अभी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर सदस्यों की नियुक्ति का जो प्रोसेस है उसमें थोड़ा सा इंतजार करना होगा। ये है TGT PGT exam date को लेकर सही और सटीक अपडेट। अब आप इसके अनुसार अपनी प्रिपरेशन धीरे धीरे कर सकते हैं। कोई दूसरी भर्ती हो तो साथ में थोड़ा समय आप उसको भी दे लीजिए। इससे क्या होगा कि एक तरफ आपकी टीजीटी की प्रिपरेशन चल रही है, दूसरी तरफ जो आपकी दूसरी भर्ती है उस पर आपका फोकस बना रहेगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। पिछले कई दिनों से अभ्यर्थी कह रहे थे कि सर आपने तो यूपी प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर न्यूज़ देना ही बंद कर दिया, बिहार शिक्षक भर्ती आ गई, आप तो बिहार की जानकारी दे रहे हैं, यूपी प्राइमरी शिक्षक भर्ती की जानकारी नहीं दे रहे हैं। तो दोस्तों असल में यूपी प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर वर्तमान में जो जानकारियाँ निकल रही हैं वो आप सभी के सामने वैसे तो मैं दे देता हूँ। कल परसों भी आप सभी ने देखा होगा कि जब मुख्यमंत्री के माध्यम से दो अनाउंसमेंट की गई थी, पहली अनाउंसमेंट ये थी कि जो पुराने शिक्षक हैं उनके माध्यम से पदों को भरा जाए नई भर्ती होने तक। शिक्षा मंत्री से पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि अभी कोई योजना नहीं है। बेसिक शिक्षा विभाग के जो अधिकारी हैं वो ये कहते हैं कि अभी कोई योजना नहीं है। और कई कोचिंग संस्थानों के माध्यम से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में कहा जाता है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आ रहा है। असल में मैंने जैसा कि स्टार्टिंग में कहा कि कोर्स के चक्कर में आपको ऐसी जानकारियाँ मिल तो जाती हैं, लेकिन अभी इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर दूर दूर तक कोई चर्चा नहीं है। इस साल तो कोई भर्ती आएगी नहीं, उसकी वजह है नया शिक्षा सेवा आयोग। अगर इस साल के लास्ट में या अगले साल के स्टार्टिंग में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग पूरे तरीके से बनकर तैयार हो जाता है तो भर्ती की कोई उम्मीद की जा सकती है। अदरवाइज आप भी जानते हैं कि अभी उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती आने वाले एक दो महीने तक तो दिखाई नहीं दे रही है। नवंबर तो भूल जाइए और दिसंबर में आएगी नहीं, क्योंकि आयोग ही नहीं बनेगा। उसके बाद अगर सरकार चाहेगी तभी ये भर्ती का विज्ञापन आएगा, अदरवाइज अभी ये प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार या फिर शासन स्तर पर कोई विचार नहीं चल रहा है। इसको लेकर उन्होंने कई बार जानकारियाँ दे दी हैं, ये सच है। क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी मुझसे पूछ रहे थे कि सर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आया है क्या, तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है। इसी के साथ अगर बात कर ली जाए B.ED वाले अभ्यर्थियों के बारे में, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर यूपी में सुपर टीईटी का जो एग्ज़ाम होगा आने वाले भविष्य में जब भी होगा, क्या उसमें B.ED करने वाले अभ्यर्थी बैठेंगे? तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 11 अगस्त 2023 को आदेश दिया है, उस आदेश के आधार पर अभी B.ED पूरे तरीके से प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर है और कोई भी सरकार कोई भी जो विज्ञापन निकालेगी उसमें B.ED को सम्मिलित नहीं कर सकती जब तक उस सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अगेंस्ट या तो एनसीटीई कोई नई गाइडलाइन जारी कर दे, नई अधिसूचना जारी कर दे, या फिर केंद्र सरकार के माध्यम से कोई नया कानून बना दिया जाए।
तब तक के लिए ये आदेश पूरे तरीके से प्रभावी है और उसके आधार पर B.ED करने वाले अभ्यर्थी सम्मिलित नहीं होंगे। लेकिन अगर भविष्य में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती आने से पहले अगर सरकार के माध्यम से कोई अधिसूचना लाई जाती है या केंद्र सरकार कोई नया कानून के माध्यम से B.ED को शामिल करती है तो B.ED प्राइमरी में शामिल हो पाएगा, अदरवाइज़ B.ED को लेकर अभी थोड़ा मुश्किल समय है। बाकी तो आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में बार बार सुनवाइयाँ हो रही हैं और सुप्रीम कोर्ट में ज़्यादा कुछ हो नहीं रहा B.ED के लिए। इसी तरीके से अगर बात कर ली जाए यहाँ पर एडेड जूनियर और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में, एडेड जूनियर को लेकर तो शायद ही मैंने पिछले महीने कोई जानकारी दी होगी, क्योंकि इसकी तो कोई जानकारी निकली नहीं थी, बस छात्रों ने एक दिन धरना प्रदर्शन दिया था और उस धरना प्रदर्शन के बाद भी आपने अगले दिन अगर न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो उसमें यही लिखा था कि एडेड जूनियर को लेकर निराश लौटे अभ्यर्थी। उसकी वजह है कि बेसिक शिक्षा विभाग के जो अधिकारी हैं उन्होंने साफ कह दिया है कि अभी हम एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती में कोई भी प्रोसेस आगे नहीं बढ़ाएंगे जब तक कोर्ट कोई आदेश नहीं दे देती। और ये एक कड़वा सच है एडेड जूनियर को लेकर, वहाँ के जो प्रबंधक हैं वो इस भर्ती को पूरा नहीं होने देना चाहते और सरकार तो पहले से ही ढीली चल रही है, अगर वो चाहे तो भर्ती पूरी कर सकती है, अदरवाइज़ ये भर्ती ऐसे ही आगे और लटकी रहने की संभावना है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की नई चयन सूची को लेकर कल छात्रों ने धरना प्रदर्शन दिया था कि नई चयन सूची के बारे में जानकारी दी जाए, कब तक जारी करेंगे। तो जो मैंने आज जानकारी ली है उसके मुताबिक उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार की अभी नई चयन सूची जारी करने की कोई मंशा नहीं है, क्योंकि वो अभी हाई कोर्ट की डबल बेंच में लगे हुए मामले पर होने वाली सुनवाइयों का इंतजार कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक वहाँ से मामला फाइनल नहीं हो जाता तब तक हम कोई भी नई चयन सूची जारी नहीं करेंगे। ये थी तमाम बड़ी लेटेस्ट अपडेट इन तमाम भर्तियों के बारे में। Thank you for watching this video.